पटना और भागलपूर समेत कोसी और सिवांचल के साथ साथ समूचे बिहार में जमा जम बारिश हो रही है जिसका खेती पर भी गहरा असर पड़ा है बारिश से कहीं किसान के चेरे खिले हुए हैं तो कहीं अधिक बारिश ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है वैसे सुबे में बेहत कम बारिश होने की वज़ा से इस बार किसान परेशान नजर आ रहे थे वहीं जब मौनसून लोटा है तो बारिश से लोगों का जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है पिछले तीन दिनों तक रुक रुक कर हुई बारिश से किसानों के फसलों की उमीद बढ़ी है जिससे किसानों के चेहरे पर खुश ही देखी जा रही है अभी तक उन्हें अपनी फसल सूखने की चिंता सता रही थी लेकिन बारिश ने मानों उनके लिए संजीवनी का काम किया हो किसानों का कहना है कि इस बारिश से उन्हें काफी राहत मिली है ऐसा माना जाता है कि उत्तरा नक्षत्र का पानी खरीफ के मुख्य फसल धान के लिए काफी फायदे मंद होता है बाली दे रहे धान की फसल के लिए उत्तरा नक्षत्र में हो रही बारिश संजीवनी का काम कर रही है धान के साथ साथ अन्य फसलों के लिए भी ये फाइदे मन्द है बता दें कि 14 सितंबर से शुरू हुए उत्रा नक्षत्र दो दिनों से उमर गुमर कर खूब बरस रही है कि वर भी ये भी बरस रही है झालो है कर दो कि अर आपन कर दो झाल झाल